Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से CTET and other state से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक बुद्धि को पढ़ेंगे। इस वीडियो को शुरुआत करने से पहले हम आपको बता दें कि हमारा app CTET Hindi club play store में आ चुका है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो आप प्ले स्टोर में जाके सर्च कर सकते हैं। वहां पे वीडियोस जो हैं वो सारे फ्री में मिलेंगे। जैसे ही आप साइन अप कीजिएगा, साइन अप करने के बाद लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आप देखेंगे स्क्रॉल करके नीचे जाइएगा तो आपको सारे वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, जहां पे आप क्लिक करके सारे वीडियोस देख सकते हैं। इसके साथ ही अगर कोई टेस्ट सीरीज आप बाई करना चाहते हैं तो वहां से कर सकते हैं और उसका लुत्फ उठा सकते हैं। साइंस का भी नोट्स वगैरह आ चुके हैं। चलिए आते हैं हम टॉपिक पे। हमारा टॉपिक है बुद्धि। बुद्धि जब भी टॉपिक स्टार्ट होगा तो आपके मन में दो प्रश्न आ रहे होंगे कि ये बुद्धि जो है सबसे पहले यानी सर्वप्रथम इस शब्द का प्रयोग किसने किया था और ये बुद्धि होता क्या है। सबसे पहले पहले प्रश्न का उत्तर जानते हैं हम लोग कि बुद्धि का सर्वप्रथम जो शब्द जो है बुद्धि, इसका इस प्रयोग किसने किया था? तो इसका प्रयोग किया था फ्रांसिस गाल्टन ने। किसने किया था? तो फ्रांसिस गाल्टन ने किया था, जो इंग्लैंड के हैं। कहाँ के हैं ये? इंग्लैंड के हैं। कब प्रयोग किया था? तो 1885 ईस्वी में। बस इतना ही याद रखिए कि बुद्धि जो शब्द है सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया था, तो फ्रांसिस गाल्टन उनका नाम था। कब किया था उन्होंने? 1885 ईस्वी में। और वो हैं कहाँ के? तो इंग्लैंड के हैं। इसके बाद अगला जो प्रश्न बनता है बुद्धि, तो वो किस तरह का संप्रदाय है? मूर्त है, अमूर्त है? मूर्त अमूर्त में आप लोगों को कंफ्यूजन हो रहा होगा, इसको भी क्लियर कर देते हैं। यहां पे हमने लिखा है अमूर्त संप्रदाय और एक होता है मूर्त। मूर्त होता क्या है? ये शब्द कहां से आया, ये मूर्त है क्या? तो देखिए मूर्त मीन्स हो गया प्रत्यक्ष, जो आपके सामने दिख रहा है उसे हम लोग कहते हैं मूर्त। जो आपके सामने नहीं दिख रहा है उसे हम कहते हैं अमूर्त। एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं, जैसे मैं आपने अभी सामने में कोई किताब पढ़ रहे हैं या कॉपी आपके सामने है या कलम है, तो ये प्रत्यक्ष रूप से देख रहे हैं कि ये कलम है, ये कॉपी है, तो ये हो गया मूर्त। या कोई जानवर को आप सामने में देख रहे हैं तो ये क्या हो गया आपका मूर्त हो गया। अब यहां पे प्रश्न आता है अमूर्त क्या होता है? तो जिसको आप नहीं देख पाते हैं। जैसे मैं बुद्धि को कहूं तो बुद्धि को आप देख पाते हैं, नहीं देख पाते, तो ये किस तरह का संप्रदाय हो गया? अमूर्त संप्रदाय हो गया। इसके बाद जनरल रूप से अगर पूछा जाए कि ये बुद्धि होता कहाँ है, तो जनरल भाषा में कोई भी व्यक्ति से पूछेगा बुद्धि कहाँ होता है तो बताएगा मस्तिष्क में। तो यही चलता आया है, बुद्धि कहाँ होता है? मस्तिष्क में होता है। अब हम बात कर लेते हैं बुद्धि क्या होता है। तो विभिन्न प्रकार की योग्यता को हम बुद्धि कहते हैं। आपके जीवन में बहुत सारी समस्याएं आती होंगी तो आप किसी ना किसी तरीके से हल करते हैं। तो ये किसका गुण है? तो ये बुद्धि का गुण है।
अगर आप में बुद्धि जितनी होगी उसी के अनुसार उन समस्याओं का आप हल करते हैं। तो ये मेन रूप से डिपेंड किस पे हो जाता है? बुद्धि पे डिपेंड हो जाता है। तो बुद्धि इसी को कहते हैं। इसको हमने लिख भी दिया है यहाँ पे, अगर नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिएगा। विभिन्न प्रकार की योग्यताओं का नाम बुद्धि है। जीवन की समस्याओं को हल करने का गुण है वो बुद्धि है। अब हम बात कर लेते हैं इसके परिभाषा के बारे में। परिभाषाओं को हमने तीन रूपों में तोड़ा है ताकि याद हो जाए। वैसे देखा जाए तो CTET के संदर्भ में तो परिभाषा बहुत ही कम पूछा जाता है, लेकिन अदर स्टेट में जैसे यूपी TET हुआ या बिहार TET हुआ या अन्य TET हुआ, उसमें परिभाषा दिया जा सकता है। तो उसमें देखा जाए तो परिभाषा जब पूछा जाता है तो किस तरीके से पूछा जाता है, तो दो तीन लाइन लिख दिया जाता है। पूछा जाता है कि ये स्टर्न का है या बॉन्ड द्वारा कहा गया, किसके द्वारा कहा गया है। तो ये याद करना थोड़ा कठिन हो जाता है प्रत्येक का परिभाषा, इसीलिए हमने तीन रूपों में इसे तोड़ दिया है। आप इसे आसानी से याद कर सकते हैं। पहला है समायोजन की योग्यता, दूसरा है सीखने की योग्यता और तीसरा है अमूर्त चिंतन की योग्यता। देखिए इसमें करना कुछ नहीं है। जब भी समायोजन की योग्यता के सामने हमने इतने नाम रखे हैं, ये सामने आपके नाम दिख रहे हैं ना, ये नाम याद करना होगा आपको और जो परिभाषा दिया होगा उसमें शब्द को खोजना होगा। जैसे हमने समायोजन की योग्यता लिखा है तो इसमें नाम किसका किसका आ रहा है, तो स्टर्न का आ रहा है, क्रूज का आ रहा है, बर्ट का आ रहा है, काल्विन का आ रहा है, फ्रीमैन का आ रहा है। तो इनके जो भी परिभाषा होगा उसमें समायोजन शब्द इंक्लूड होगा। क्या शब्द इंक्लूड होगा? समायोजन शब्द इंक्लूड होगा। जब बात होगा बकिंघम की, डियरबॉर्न की, मैकडूगल की, थॉर्नडाइक की, फ्रीमैन की, तो उसमें कौन सा शब्द इस्तेमाल होगा? सीखने की योग्यता में सीखना जो शब्द होता है वो निश्चित ही इंक्लूड होगा। अब हम बात कर लेते हैं बीने, स्पीयरमैन, टर्मैन और फ्रीमैन की। तो इसमें देखा जाए तो ये एक शब्द इस्तेमाल करते हैं अमूर्त को, अमूर्त चिंतन उसमें इंक्लूड होगा। तो बस केवल उसमें शब्दों को ढूंढना है और टिक कर देना है। फ्रीमैन को देखिएगा, ये तीनों में है, तो ये याद रखिएगा जब भी पूछा जाए कि किसके अनुसार समायोजन की योग्यता, सीखने की योग्यता, अमूर्त चिंतन की योग्यता बुद्धि है, तो वो किसके अनुसार हो जाएगा? फ्रीमैन के अनुसार हो जाएगा। तो फ्रीमैन तो याद हो गया होगा, तीनों हैं, उसमें कुछ आपको देखना नहीं है। बाकी कैसे नाम याद रखेंगे बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको तो याद हो गया होगा समायोजन की योग्यता, लेकिन कौन-कौन है ये याद होना चाहिए। सीखने की योग्यता याद हो गया होगा, लेकिन इसमें कौन-कौन है वो चाहिए आपको। अमूर्त चिंतन की योग्यता याद हो गया होगा, लेकिन इसमें कौन-कौन है वो आपको चाहिए। देखिए अब हम आपको ये भी याद करा देते हैं। सबसे पहले अमूर्त चिंतन की योग्यता में जो है फ्रीमैन इसमें याद है, ये तो याद हो गया आपको।
बाकी तीन जो बच्चे हैं, बीने हुआ, स्पीयरमैन हुआ, टर्मन हुआ। बीने, स्पीयरमैन, टर्मन, तीनों नाम हमेशा महत्वपूर्ण रूप से लिए जाते हैं। बीने भी लिए जाते हैं। सबसे पहले देखा जाए तो जब एक खंड वगैरह जब हम बुद्धि पढ़ाएंगे, सिद्धांत वगैरह, उसमें बीने का नाम सबसे पहले आता है। बीने नाम याद भी होगा तो समझ जाइएगा अमूर्त चिंतन की बात हो रही है। स्पीयरमैन द्विखंड खंड या त्रिखंड की चर्चा होती है तो ये भी स्पीयरमैन। टर्मन, जब भी सूत्र वगैरह की बात होती है गुणे हंड्रेड, तो वहां पे टर्मन की चर्चा होती है। तो ये तीनों जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये अमूर्त चिंतन से संबंधित है। याद हो गया, ये किससे संबंधित है? अमूर्त चिंतन से संबंधित है। अब हम बात कर लेते हैं सीखने की योग्यता के बारे में। सीखने की योग्यता के बारे में पहला है बकिंघम। बकिंघम, तो बकिंघम जो है इसे याद कर लीजिए, केवल एक याद कर लीजिए, बाकी में ड शब्द खोज लीजिएगा, मिल जाएगा। ड शब्द यानी सीखने की योग्यता। जैसे बकिंघम मान लीजिए आपको याद हो गया, बकिंघम, बाघ वगैरह याद कर लीजिए, बकिंघम हो गया। तो सीखने की योग्यता किससे होगा? बकिंघम। अब इसमें देखिए ड शब्द खोजिए, डियरबॉर्न, मैकडूगल, थार्नडाइक, तीनों में ड शब्द है ना। यहां देखिए, यहां ड है, यहां ड है, यहां डाइक में ड है, यहां मैकडूगल में ड है, यहाँ पे डियरबॉर्न में ड है, तो बाकी सब में ड है, यानी सीखने की योग्यता। याद हो गया, कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है ना। अब हम बात कर लेते हैं समायोजन की योग्यता। समायोजन की योग्यता में क्या है ना, इसमें र र जो शब्द है वो तीन में आपको मिल जाएगा। देखिए स्टर्न में ऊपर र, क्रूज में नीचे र और बट में ऊपर र, यानी आधा र इनके साथ चलता हुआ रहता है। आधा र क्या है, इनके साथ चलता हुआ। बाकी सब में देखिए कहीं पे भी इस तरीके से आपको ज्यादा नहीं मिलेगा। मैकडूगल में आपका नहीं है, यहाँ थर्नडाइक में आपको र मिलता है, लेकिन थोड़ा सा अंतर देख लीजिएगा, थर्नडाइक ड पहले आया है। और ये देखिए बाकी सब में देखिए स्टर्न में र मिल गया, क्रूज में र मिल गया, बट में र मिल गया। एक और आपको याद करना है काल्विन। तो ये हो गया आपका समायोजन की योग्यता। बस इसे याद कर लीजिए, एक दो बार समझिएगा, निश्चित ही याद हो जाएगा। तो ये मेरे तरीके से एक तरह का ट्रिक है जिससे आप याद कर सकते हैं, नहीं तो अपना भी ट्रिक अपना सकते हैं। अब देखिए जैसे मैं यहां इन्होंने डियर लिख दिया, यहां पे डियर बॉन्ड के अनुसार देखा जाए तो इसमें क्या है, बुद्धि सीखने या अनुभव से लाभ उठाने की योग्यता है। बुद्धि जो है सीखने या अनुभव से लाभ उठाने की योग्यता है। तो यहां पे सीखना जो शब्द मिला है इसके अनुसार हम कह सकते हैं ना सीखने की योग्यता किसके साथ जाता है, इन लोगों के साथ जाता है। तो इसमें से नाम दे दिया एक डियर बॉन्ड, तो देखना है कि टिक कर रहा है, तो ये सीखना हो गया। और भी एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं। जैसे में अगर हम बात करें क्रूज का, तो उनका एक हम परिभाषा लेते हैं। क्रूज किसमें है तो आप बता दीजिए तुरंत, आधा रहा है क्रूज, कम में रहा है, आधा रहा है, तो वो किसमें जाएगा, तो समायोजन में जाएगा। जाहिर सी बात है उनके जो परिभाषा होगी उसमें हमको क्या खोजना है, तो समायोजन खोजना है।
सुनिए परिभाषा सुनिए, यहां हमने लिखा नहीं है लेकिन सुन लीजिए, आप ऐसी से पकड़ लीजिएगा। बुद्धि नई और विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों से अच्छी प्रकार समायोजन की योग्यता है। किसकी योग्यता है? समायोजन की योग्यता है। याद हो गया? तो बस उसे देखना है, केवल शब्द को देखना है और पकड़ लेना है। आगे बढ़ते हैं, अगला हम देखते हैं, आगे कुछ और परिभाषा है जिससे आपको याद करना चाहिए। देखिए इसमें हमने परिभाषा डाला है बीने का। बीने का इन्होंने चार शब्द स्पेशली इस्तेमाल किए हैं। जैसे उनका परिभाषा है क्या वो मैं पहले आपको बता देता हूं। बुद्धि इन चार शब्दों में निहित है, ज्ञान, आविष्कार, निर्देश और आलोचना। ये चारों शब्दों को हमने लिख दिया है, आप इसे याद रखिए। ये बीने से संबंधित है, ज्ञान, आविष्कार, निर्देश और आलोचना, ये चार शब्दों में निहित है। इन्होंने लिखा था बुद्धि इन चार शब्दों में निहित है। कौन कौन है? ज्ञान, आविष्कार, निर्देश और आलोचना। ये किसके शब्द हैं? को बीने के द्वारा दिया गया है। और ये किससे संबंधित है? को बुद्धि से संबंधित है। इसके बाद आते हैं वुडवर्थ। वुडवर्थ का जब भी आएगा वुड और वर्थ, वुड वर्थ को ये अपने शब्दों में इनका एक परिभाषा है जिसमें उन्होंने कार्य शब्द इस्तेमाल किया। वुड्रो आएंगे, उन्होंने अपने शब्दों में अर्जन करने की क्षमता इस्तेमाल किया है। वुड्रो ने क्या इस्तेमाल किया? तो वुड्रो ने इस्तेमाल किया है, फिर से सुन लीजिए, अर्जन करने की क्षमता। इसके बाद अगला है रॉस। रॉस ने इस्तेमाल किया है चेतन अनुकूलन। क्या उन्होंने इस्तेमाल किया है? चेतन अनुकूलन। तो ये सारे परिभाषा लगभग आया आ चुके हैं, तो इसका शॉर्ट ट्रिक हमने सोचा कि आपको बता दें। वैसे देखा जाए तो CTET में ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन इसे याद करके जरूर रखिएगा। रॉस का जब भी आएगा चेतन अनुकूलन शब्द इस्तेमाल किया गया है। वुड्रो में अर्जन करने की क्षमता और वुडवर्थ में कार्य शब्द इस्तेमाल किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम बुद्धि के प्रकार के बारे में। बुद्धि का प्रकार में क्या-क्या कहा गया है। तो बुद्धि का प्रकार देखा जाए तो मुख्य रूप से दो लोगों ने, दो मनोवैज्ञानिकों ने, थॉर्नडाइक और गैरिट ने तीन प्रकार से बताया है। लेकिन तीन प्रकार से वर्णन ने भी कुछ बुक्स में मिलते हैं, वर्णन का नाम आता है, उन्होंने भी तीन प्रकार से बताया है। सबसे पहले हम बुद्धि के जो प्रकार हैं थॉर्नडाइक के हिसाब से देख लेते हैं। देखा जाए तो थॉर्नडाइक और गैरिट ने दोनों ने एक ही अनुसार, जैसे में उन्होंने पहला बताया यांत्रिक या मूर्त या स्थूल या व्यवहारिक। याद रखिएगा, नाम जरूर याद रखिएगा जो हमने लिखा है। नाम इसलिए याद रखना आपको क्योंकि यहां पे यांत्रिक, मूर्त, स्थूल और व्यवहारिक बहुत बार यह पूछा गया है कि आपको यांत्रिक, मूर्त और स्थूल ये शब्द ना देके व्यवहारिक एक बार दे दिया गया था एग्जाम में, तो बहुत सारे लोगों ने समझा था कि व्यवहारिक जो है वो सामाजिक से संबंधित है। तो ये पूछे जा सकते हैं कि ये किससे संबंधित है, तो ये भी पूछा जाता है। तो यांत्रिक हुआ, मूर्त हुआ, स्थूल हुआ और ये व्यवहारिक हुआ, ये तीनों एक ही नाम है, एक ही से संबंधित है।
देखा जाए तो यांत्रिक मीन्स क्या हो गया, मशीन या उपकरण, उसका उपयोग तथा उसे समझना, ठीक है। और ये मूर्त क्या हुआ, मूर्त हो गया आपको जो भी आपका ज्ञानेंद्रियां हैं, जो भी आपकी ज्ञानेंद्रियां हैं, कितनी ज्ञानेंद्रियां हैं, तो पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, तो पांचों ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग, पांचों ज्ञानेंद्रियों का क्या करना है, प्रयोग करके कोई सफल कार्य होता है तो वो समझिए मूर्त हो गया। स्थूल, स्थूल क्या हुआ कि स्थूल होता है, स्थूल मीन्स होता है आपको जनरल भाषा में देखा जाए तो स्थूल मीन्स बड़ा होता है, स्थूल मीन्स क्या होता है, बड़ा। सूक्ष्म मीन्स छोटा, सूक्ष्म नहीं जानते हैं, सूक्ष्म जीव जंतु जब हम पढ़ाते हैं साइंस में तो सूक्ष्म शब्द इस्तेमाल करते हैं, यानी छोटा। स्थूल मीन्स क्या होता है, को बड़ा, को बड़ा मीन्स क्या होना, किसी भी चीज को स्पष्ट रूप से देखना। मूर्त और स्थूल एक ही जैसा दिखाई दे रहा है, मूर्त मीन्स वही हो गया स्पष्ट रूप से देखना एक तरह से, स्थूल भी क्या हो गया, उसे स्पष्ट रूप से देखना। अब व्यवहारिक भी इसी से संबंधित है, तो ये सारे नाम याद रखिएगा। इसमें बहुत बार पूछा गया एग्जाम्पल के रूप में, जैसे में तो जो अभियंता होते हैं, कारीगर होते हैं, व्यापारी होते हैं, वास्तुकार होते हैं, मैकेनिकल जो होते हैं, इतिहासकार होते हैं, डॉक्टर होते हैं, ये किससे संबंधित हैं? ये किसी एक दे देगा, अभियंता दे देगा, कारीगर दे देगा, व्यापारी दे देगा। व्यापारी समझिए वही आपका व्यवहारिक, तो व्यापारी दे देगा। तो ये सारे जो शब्द हैं किससे संबंधित हैं, तो वो आपका कौन से बुद्धि से संबंधित है, तो ये होगा यांत्रिक बुद्धि, मूर्त बुद्धि, स्थूल बुद्धि या व्यवहारिक बुद्धि से। ये सारे नाम याद रखिएगा, इन्हीं में से किसी एक से संबंधित होगा। गैरेट का भी सेम यही है। दूसरा है अमूर्त या सूक्ष्म। अमूर्त मीन्स क्या होता है, जो सामने नहीं दिखे। पहला तो हो गया मूर्त, जो सामने हमें दिख रहा था। दूसरा हो गया अमूर्त या सूक्ष्म, जो हमें सामने नहीं दिखे, यानी तर्क वितर्क से संबंधित होता है। ये संबंधित होता है अमूर्त चिंतन से। जैसे में दार्शनिक जो होते हैं उनके सामने कुछ आ, मतलब देखते नहीं है, दूर का एक होता है ना, दार्शनिक कहते हैं दूर का वो सोचते हैं, दूर का क्या करते हैं वो सोचते हैं। कोई दार्शनिक हो गए, वैज्ञानिक हो गए, कलाकार हो गए, चित्रकार हो गए। देखिए ये चित्रकार कलाकार आखिर अमूर्त में जाते कैसे हैं? जैसे मैं किसी चित्रकार को कहिए कुछ बनाने के लिए तो वो क्या करता है ना, कल्पना करता है, ये डिजाइन ऐसे बनेगा ऐसे बनेगा। या दार्शनिक होते हैं, चमन वैज्ञानिक होते हैं, तो वो क्या होते हैं ना, सोचते हैं, वो सोचते हैं अमूर्त रूप से क्या करते हैं, सोचते हैं कि हम ये चीज बना सकते हैं ऐसे करके, यानी पहले से वो बना हुआ नहीं है, वो बनाते हैं, सोच के बनाते हैं। तो ये हो गया आपका अमूर्त। ज्यादा कुछ कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बस केवल समझिए, बाकी सब क्लियर हो जाएगा। इसमें देखिए ये जो है ना, जैसे अभियंता हुआ, कारीगर हुआ, ये सब क्या करते हैं ना, सामने उनके पास जमीन होता है, उसको देखते हैं, देखने के बाद नक्शा बनाना होता है कि नक्शा वो क्या करते हैं, बना देते हैं। मतलब जो भी चीजें हैं वो सामने उनके होता है, सब चीज का प्रयोग करके वो चीज सामने प्रस्तुत कर देते हैं। तो वो होते हैं आपका अभियंता, कारीगर, व्यापारी, वास्तुकार। ये सब वास्तुकार मीन्स वही हो गया आपका जो एक तरह से कहा जाता है सिविल इंजीनियर में भी कहा जाता है। तो वो क्या होता है ना कि वो स्ट्रक्चर बनाते हैं, जैसे ताजमहल हुआ या किसी चीज का क्या करते हैं वो स्ट्रक्चर बना देते हैं। तो उन्हें पता होता है इतना जमीन है, इतना ये है कि उसका स्ट्रक्चर वो कर देते हैं, बना देते हैं। लेकिन इन लोगों के पास क्या होता है ना, वो कंसेप्ट क्लियर नहीं होता, वो अपने दिमाग से अमूर्त रूप से सोचते हैं, फिर उसका डायग्राम बनाते हैं, फिर उसे सेल करते हैं कि बहुत ही ऊंचे दाम में सेल करते हैं। चित्रकार वगैरह का बहुत मतलब महंगे दामों में बेचे जाते हैं। उनकी सोच पे ये डिपेंड करती है, वो अमूर्त रूप से सोचते हैं। वैज्ञानिक होते हैं, बहुत सारे खोज जो आप मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, जो हमने वीडियो डाला ये आप देख पा रहे हैं, तो ये वैज्ञानिक है। पहले ये चीज़ नहीं सोचा गया था, आगे चल के ये हमें देखने को मिला। अब हम बात कर लेते हैं लास्ट तीसरा प्रकार के बारे में, सामाजिक। सामाजिक जो है वो समाज से संबंधित है। तो इसमें देखा जाए जो राजनेता वगैरह होते हैं वो आपके सामाजिक होते हैं। तो ये क्लियर हो गया बाबू ये तीनों। एक और हम आपको बता देते हैं वर्णन के अनुसार, किसके अनुसार, यहां पे मैं लिख भी देता हूं वर्णन इनके अनुसार। इन्होंने भी तीन प्रकार से बुद्धि का उल्लेख किया है। इनका जो प्रकार है उनका पहला प्रकार है जैविक बुद्धि, दूसरा है मनोवैज्ञानिक बुद्धि, तीसरा है संक्रियात्मक बुद्धि। जैविक बुद्धि क्या होता है? तो जीवन की नई परिस्थितियों से जैविक रूप से अनुकूलन करने की योग्यता जैविक बुद्धि कहलाती है। जीवन की नई परिस्थितियों से जैविक रूप से अनुकूलन करने की योग्यता क्या कहलाती है? जैविक बुद्धि कहलाती है। लिखना चाहें तो लिख लीजिएगा, लिख नहीं रहे। दूसरा है मनोवैज्ञानिक बुद्धि। बुद्धि जन्मजात ज्ञानात्मक योग्यता है। बुद्धि जो है जन्मजात ज्ञानात्मक योग्यता है, यह मनोवैज्ञानिक बुद्धि के अंतर्गत आता है। तीसरा है संक्रियात्मक बुद्धि को परिरक्षणों द्वारा मापी जा सकने वाली, परिरक्षणों द्वारा मापी जा सकने वाली बुद्धि को संक्रियात्मक बुद्धि कहते हैं। तो ये तीन प्रकार हैं आपके वर्णन के अनुसार। आगे बढ़ते हैं हम लोग और बुद्धि का जो विशेषता है उसे हम एक बार समझ लेते हैं, क्या क्या विशेषता है। इसमें देखा जाए तो पहला जो, एक सेकंड इसको थोड़ा सा हम जूम कर देते हैं। चलिए इसमें देखा जाए तो जो पहला है वो बुद्धि के बारे में क्या लिखा गया है, तो जन्मजात या प्राकृतिक या समायोजन या अधिगम या अमूर्त चिंतन की योग्यता है। इसमें दो चीज हमने बढ़ाया है, वैसे तो आपको हमने याद कराया था समायोजन, अधिगम सीखना जो था, इसके बाद अमूर्त चिंतन, ये सारी चीज हमने पहले से आपको बता रखे हैं कि इसकी योग्यता है आपका बुद्धि। लेकिन इसमें दो चीज हमने और जोड़े हैं, प्राकृतिक और जन्मजात। जन्मजात मतलब जन्मजात आपका बुद्धि होता है। तो जन्मजात में आप ये एक चीज समझिएगा, जन्मजात में बुद्धि होता है उसमें सुधार किया जा सकता है। क्या किया जा सकता है? सुधार किया जा सकता है, बदला नहीं जा सकता। ये इंपॉर्टेंट है इसमें। जन्मजात में क्या होता है, बुद्धि जो होता है जन्मजात होता है, लेकिन इसमें क्या किया जा सकता है, आगे चल के उसमें सुधार किया जा सकता है। जैसे मैं कोई मंद बुद्धि वाला है तो उसमें क्या कर सकते हैं, हम सुधार कर सकते हैं, उसे चेंज नहीं कर सकते, उसे बदल नहीं सकते, उसे बदला नहीं जा सकता है। और दूसरा, ये बुद्धि जो होता है प्राकृतिक होता है, प्राकृतिक देन होता है। बुद्धि जो होता है प्राकृतिक देन होता है। समायोजन, अधिगम, अमूर्त चिंतन की ये क्या होता है, योग्यता होता है। तो पहला इसका विशेषता है। दूसरा विशेषता, ये परिवर्तनशील और विकासशील होती है। ये क्या होती है, परिवर्तनशील यानी चेंज होती रहती है, और क्या होती है, विकासशील होती है। और क्या होती है, विकासशील यानी विकास आगे चल के होते रहता है। याद रखिएगा, बुद्धि को हम चेंज नहीं कर सकते हैं। हमने फिर से यहां पे लिख दिया, बुद्धि बदला नहीं जा सकता है, परिवर्तनशील है लेकिन इसे बदला नहीं जा सकता, बुद्धि को हम चेंज नहीं कर सकते। दोनों में बहुत डिफरेंसेस हैं, याद रखिएगा। परिवर्तनशील है यानी थोड़ा सा उसमें क्या करते हैं, विकास होते रहता है, वो बढ़ते रहता है धीरे धीरे, लेकिन हम चेंज नहीं कर सकते। एकदम मंद बुद्धि है उसको हम सबसे टॉप पे आपको लेके नहीं जा सकते। मूर्ख है तो उसका मतलब उसको बहुत तेज तरह हम नहीं बना सकते, धीरे धीरे करके धीरे धीरे स्टेप को उसको सिखा सकते हैं, धीरे धीरे विकास कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला है इस पे प्रभाव किस पे किस पे पड़ता है, यानी इसके कारक कौन कौन से प्रभावित करने वाले कारक, अगर नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिए। इसमें देखा जाए तो प्रभाव करने वाले आपके कारक हैं वातावरण और वंशानुक्रम। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा भी क्या है गया है कि बुद्धि पे प्रभाव डालने वाले कारक कौन कौन से हैं, तो आपका वातावरण और वंशानुक्रम। अब यहां पे बहुत बार यह पूछा जाता है दोनों में महत्वपूर्ण कौन है, आपका वातावरण है या वंशानुक्रम है। देखिए, पहले वंशानुक्रम वातावरण को दोनों को सामान्य रूप से देखा जाता था, लेकिन अभी धीरे धीरे जो मनोवैज्ञानिक जो भी मिले तो वो धीरे धीरे घटते हुए चला गया वंशानुक्रम का। आपको जीरो लेवल या कुछ हद तक उसको सही मानते हैं, लेकिन आपको वातावरण ज्यादा इफेक्टिव लगता है, क्योंकि आपने देखा होगा टीचर का अगर बच्चे देखे जाएं जो शिक्षक हैं उनके उनके बच्चे जब होते हैं तो मतलब कुछ बन नहीं पाते, ऐसे लोग कहते हैं, हमको नहीं कहना चाहिए लेकिन ऐसे लोग कहते हैं। और भी चीजों में सेक्शन में देखा होगा कि वो बहुत तेज तरार है लेकिन उनके लड़के उस तरीके से नहीं हो पाते हैं, उनके लड़के या लड़कियां उस तरीके से नहीं हो पाते हैं, इसलिए वंशानुक्रम धीरे धीरे ये नीचे गिरते हुए जा रहा है। लेकिन देखा जाए तो CTET में बहुत बार पूछा गया है को वातावरण और वंशानुक्रम दोनों का अंतःक्रिया भी माना जाता है, प्रभाव पड़ता है, दोनों के अंतःक्रिया बुद्धि पर बहुत प्रभाव डालता है। इसमें देखा जाए तो वातावरण आपका जो होता है वो प्रशिक्षण और शिक्षा हो सकता है, जो भी प्रशिक्षण और शिक्षा दिया जाता है वो चीज।
और वंशानुक्रम दोनों, वंशानुक्रम क्या हो गया, जो माता पिता से हमें गुण मिलते हैं, अनुवांशिक जो गुण मिलते हैं वो माता पिता से। यहाँ पे वंशानुक्रम पे एक और बात आपको बता दें कि वंशानुक्रम जो होता है वो आपका प्रकृति शब्द से भी कभी-कभी बताई जाती है और वातावरण को आपको पोषण शब्द से इंडिकेट किया जाता है। वंशानुक्रम को कि, किस शब्द से इस्तेमाल किया जाता है? प्रकृति से। इसको हम प्रकृति से डिनोट करते हैं कभी-कभी, और वातावरण को हम लोग डिनोट करते हैं किस शब्द से? को पोषण शब्द से डिनोट करते हैं। तो देखा जाए तो दोनों का प्रभाव पड़ता है, दोनों प्रभावित करने वाले बुद्धि का कारक है। अगर ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाए तो हमने आपको स्पष्ट कर दिया है वातावरण है। ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है? वातावरण है। और वंशानुक्रम का अब धीरे धीरे गिर रहा है, तो देखिए आगे क्या होता है। लेकिन अभी तक CTET में जो प्रश्न पूछे गए हैं दोनों का साथ में पूछा गया है। बहुत बार वातावरण और वंशानुक्रम आपका सही हुआ है, बहुत बार वातावरण और वंशानुक्रम का अंतःक्रिया सही हुआ है, बहुत बार आपका प्रकृति और पोषण भी सही हुआ है। और पूछा भी गया है बहुत बार कि प्रकृति क्या होता है, पोषण क्या होता है। प्रकृति हो गया आपका वंशानुक्रम या अनुवांशिकता, और आपका पोषण हो गया वातावरण या एनवायरमेंट दे दे या किसी अन्य शब्द से, मतलब समझ जाइए एनवायरमेंट है या वातावरण, ठीक है। तो ये अंतःक्रिया आदि का प्रभाव इस पे पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, इसमें आगे देखते हैं तो बुद्धि जो होता है वो और ज्ञान जो होता है दोनों में क्या संबंध होता है ये हम देख लेते हैं। बुद्धि और ज्ञान में ज्ञान का व्यवहारिक जीवन में प्रयोग करना बुद्धि है। ज्ञान का व्यवहारिक जीवन में प्रयोग करना क्या है? बुद्धि है। और ज्ञान को एक साधन के रूप में देखा जाता है और बुद्धि को एक लक्ष्य के रूप में देखा जाता है। बुद्धि को किस रूप में देखा जाता है? एक लक्ष्य के रूप में देखा जाए। अगर देखा जाए तो बुद्धि से ज्ञान जो होता है, बुद्धि से ज्ञान जो होता है वो बढ़ सकता है, वो विकास हो सकता है, उसका वृद्धि हो सकता है। बुद्धि से किसका वृद्धि हो सकता है? ज्ञान का वृद्धि हो सकता है। ज्ञान हमारे पास भंडार आ जाएगा, लेकिन ज्ञान से बुद्धि का वृद्धि नहीं होता है। ज्ञान से, ये इंपॉर्टेंट है, इसे नोट करना चाहे तो नोट कर लीजिए। ज्ञान से क्या होता है? वृद्धि का, सॉरी, ज्ञान से बुद्धि का वृद्धि नहीं होता है। ज्ञान से बुद्धि का वृद्धि नहीं होता है, बुद्धि बढ़ेगा नहीं, बुद्धि का वृद्धि नहीं होगा, लेकिन बुद्धि से ज्ञान का वृद्धि हो जाता है। तो ये इसकी विशेषता है, इसलिए हम ज्ञान को साधन के रूप में देखते हैं और वृद्धि को एक वृद्धि बुद्धि को एक लक्ष्य के रूप में देखते हैं। किसको? बुद्धि को एक लक्ष्य के रूप में देखते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला है कि जो कुछ बच्चे होते हैं वो अच्छे बुरे में, तर्क वितर्क में, सत्य और असत्य में जितना अंतर कर पाते हैं उतना ही उनका बुद्धि तेज तरार होता है, उतना ही उनका बुद्धि अधिक होता है। फिर से समझ लीजिए, अच्छा बुरा, तर्क वितर्क, सत्य असत्य, नैतिक अनैतिक में जो अंतर कर पाते हैं, जितना ज्यादा वो अंतर कर पाते हैं उतना ही अधिक उनकी बुद्धि होती है। ये अगला विशेषता है, अच्छा बुरा, यानी एक आपका पॉजिटिव एक निगेटिव, यानी एक दूसरे से उल्टा है। तर्क वितर्क, सत्य असत्य, नैतिक अनैतिक, इसमें जो जितना अधिक अंतर कर पाते हैं उतना ही उनका बुद्धि अधिक माना जाता है। ये हो गया आपका पांचवा लाइन। छठा लाइन, जन्म से 16 से 18 वर्ष तक बुद्धि जो होता है लंबवत रूप में चलती है। जन्म से 16 से 18 वर्ष, 16 वर्ष माना गया है क्रो एंड क्रो का, और वाटसन द्वारा माना गया है 18 वर्ष। तो ये लंबवत चलती है। मान लीजिए ये जन्म है आपका बच्चा यहाँ जन्म लिया, चाहे कोई भी बच्चा ये है जन्म लिया है, तो यहां से ऐसे सीधे रूप में ये आगे क्या होगा, बुद्धि आगे लंबवत रूप में चलती है। उसके बाद क्या होता है, मृत्यु तक वो क्षैतिज रूप में इस रूप में चलेगी, ये सीधा हो जाएगा इस रूप में, ये क्षैतिज रूप में ये आगे बढ़ती है, ये मृत्यु तक होगा, तो ये क्षैतिज रूप में ऐसे चलती है। और देखा जाए तो बहुत सारे मनोवैज्ञानिकों के अनुसार शैशवावस्था में लगभग बुद्धि का 90% विकास हो जाता है, 90% शैशवावस्था तक। आपने देखा भी होगा पियाजे किशोरावस्था अवस्था तक ही वो अपना संज्ञानात्मक विकास बताते भी हैं। इसके बाद अगला जो पॉइंट है आपका वो है लिंग से संबंधित, लिंग, जाति और ये जो धर्म होता है, ये सब लिंग मिस हो गया आपका, वही स्त्रीलिंग पुल्लिंग, यानी लड़का लड़की जो होता है, गर्ल्स बॉयज जो होता है, तो इसका जाति या जाति का धर्म का इसका बुद्धि पे प्रभाव पड़ता है कि नहीं, तो इसका बुद्धि पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता। बुद्धि का प्रभाव जो प्रभावित करने वाले कारक हैं वातावरण और वंशानुक्रम है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बुद्धि के सिद्धांत के बारे में पढ़ते हैं कि बुद्धि के सिद्धांत कौन कौन से हैं। बुद्धि के सिद्धांत हम टोटल 11 बुद्धि के सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। इसमें देखा जाए तो सबसे पहला आपका आता है बुद्धि का सिद्धांत, वो है आपका एक खंड एक तत्व या एक कारकीय सिद्धांत, जिसे हम निरंकुशवादी सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं। ये किसका है, यानी निरंकुशवादी सिद्धांत दे दे, एक कारकीय सिद्धांत दे दे, एक तत्व सिद्धांत दे दे, एक खंड सिद्धांत दे दे, ये सारे सिद्धांत एक ही हैं। और ये किसके द्वारा किसके किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है, तो अल्फ्रेड बिने के द्वारा प्रतिपादित किया गया है, जो रहने वाले हैं फ्रांस के।
इस पे अगर मैं चाहूं तो बहुत ज्यादा बताया जा सकता है। अच्छा, एक प्रश्न यहाँ पे अल्फ्रेड बीने आता है, एक प्रश्न आप लोगों के द्वारा बार बार पूछा जाता है कि सबसे पहले बुद्धि का मापन किसके द्वारा किया गया है। सबसे पहले बुद्धि का मापन, बुद्धि का मापन शब्द पकड़िएगा, हमने शब्द इस्तेमाल किया बुद्धि का मापन। तो सबसे पहले मापन हम आगे पढ़ाएंगे, लेकिन आपको यहाँ पे कंसेप्ट क्लियर कर देते हैं, बहुत बार पूछा गया। तो बुद्धि का मापन सबसे पहले अल्फ्रेड बीने के द्वारा किया गया। बुद्धि का, बुद्धि लब्धि जो शब्द आया तो इसका अवधारणा सबसे पहले किसने दिया? तो बुद्धि लब्धि का अवधारणा किसने दिया था? तो बुद्धि लब्धि जो शब्द है उसका अवधारणा स्टर्न ने दिया था। किसने दिया था? स्टर्न ने दिया था। तो दोनों में डिफरेंसेस आप देख लीजिएगा। बुद्धि का मापन सबसे पहले किसने किया था? बुद्धि का, बुद्धि लब्धि का नहीं, बुद्धि का, बुद्धि लब्धि इनके बाद आया था। बुद्धि लब्धि शब्द जो आया था अल्फ्रेड बीने के मृत्यु के बाद आया था ये कंसेप्ट बुद्धि लब्धि, लेकिन उससे पहले बुद्धि का मापन सबसे पहले अल्फ्रेड बीने ने ही किया था। बुद्धि लब्धि का जो आपका उन्नीस सौ ग्यारह और बारह बारह के करीब में बुद्धि लब्धि शब्द स्टर्न के द्वारा यह अवधारणा दी गई। उसके बाद टर्न टर्मन जो साहब थे उन्होंने उसका सूत्र दिया था कि जो मेंटल एज होता है M A by C A into hundred, ये टर्मन द्वारा सूत्र दिया गया था। ये सारी चीज हम बताएंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पे हम सिद्धांत पढ़ लेते हैं। एक खंड एक तत्व, एक कारकीय सिद्धांत या निरंकुशवादी सिद्धांत। निरंकुशवादी जब आलोचना होता है ना तो ये सब दिन ये आपको सिद्धांत मिल जाता है। निरंकुशवादी आलोचना से संबंधित है ये। तो ये सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ये है अल्फ्रेड बीने से संबंधित। अब हम बात कर लेते हैं दो खंड। दो खंड दो तत्व द्विकारकीय सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? तो स्पीयरमैन के द्वारा दिया गया है, जो ब्रिटेन के रहने वाले हैं। इसके बाद आता है त्रिखंड। तो उन्हें लगा दो खंड में कुछ ना कुछ गलतियां हैं, कुछ ना कुछ त्रुटियां हैं, इसीलिए उन्होंने त्रिखंड सिद्धांत दिया। तो त्रिखंड, त्रितत्वों, त्रिकारकीय सिद्धांत किसका है? स्पीयरमैन का है। और जो दो खंड इन्होंने दिया है, यहीं से जो मतलब पहले तो ये बीने जी थे, उन्होंने कहा कि ये जो बुद्धि है, यहाँ से स्टेप मतलब स्टार्टिंग से उन्होंने प्रयोग वगैरह किया और बुद्धि का एक तत्व भी बताया कि इन्होंने बताया कि बस यही बुद्धि है, बस एक ही खंड है, इसका कोई दूसरा खंड नहीं है। लेकिन जब खंडों में चर्चा होने लगी तो सबसे पहले खंडों में तोड़ा था स्पीयरमैन ने, और जितने भी आगे के मिले तो सब इन्हीं से रिलेटेड है, स्पीयरमैन से। बहुत बहुत सारे आगे मिलेंगे परिभाषा जो स्पीयरमैन से मिलते जुलते आपको लगेंगे, यानी जो भी सिद्धांत है इन्हीं से रिलेटेड लगेंगे। चलिए, दो खंड और त्रिखंड किसका है? स्पीयरमैन का। याद हो गया। यहां से भी पूछा जाता है कि ये जो सिद्धांत है किससे संबंधित है, याद कर लीजिए। बीने सबसे पहले थे, तो बीने को एक तत्व मान लीजिए, एक तत्व एक खंड एक कारकीय सिद्धांत निरंकुश, निरंकुश थे, एक ही बता ही दिए हैं, इसका आलोचना के रूप में निरंकुशवादी सिद्धांत के नाम से जाना गया, यानी एक ही बता दिए निरंकुश के रूप में, इसीलिए ये किससे संबंधित है? अल्फ्रेड बीने से संबंधित। दूसरा दो खंड हो या त्रिखंड हो, किसका नाम आता है? स्पीयरमैन। स्पीयरमैन दो नाम आ गया ना, तो वो समझिए दो खंड या तीन खंड उनको दे दिया। इसके बाद द्विखंड हो गया। अब आ जाते हैं बहुकारक। बहुकारक का अन्य नाम है बहुकारकीय भी कहीं मिल जाएगा, बहुकारक, बहुकारकीय, परमाणु परमाणुवादी या बालू का सिद्धांत। जब इसको पढ़ाएंगे तो ये नाम भी याद हो जाएगा। लेकिन एडवर्ड ली थॉर्नडाइक जो अमेरिका के रहने वाले हैं, तो उन्होंने ये सिद्धांत दिया था। क्या दिया था? बहुकारकीय या परमाणुवादी या बालू का सिद्धांत दिया था। बालू देखा होगा ना आपने, बहुत सारे उसमें रहते हैं छोटे छोटे कण, परमाणु भी क्या होते हैं, छोटे छोटे अणुओं से मिलके बने होते हैं, यानी बहुत सारे अणु मिलके परमाणु का निर्माण करते हैं। तो इसी तरह बालू भी वैसे ही है। और समूह मिस बहुकारक मिस होता है, बहुत सारे उसके कारक। तो ये किसके सिद्धांत है? तो ये है एडवर्ड ली थॉर्नडाइक के, जो अमेरिका के रहने वाले थे। अब हम बात कर लेते हैं समूह कारकीय सिद्धांत। समूह कारकीय सिद्धांत किसका है? तो ये है आपका लुइस थर्स्टन, ये आधा सा होगा लुइस थर्स्टन जो अमेरिका के रहने वाले हैं, तो उनका ये सिद्धांत है समूह कारकीय सिद्धांत। इसके बाद है आपका त्रिआयामी, त्रिविमीय या त्रियामी बुद्धि, बुद्धि की बुद्धि की संरचना का सिद्धांत। इसमें संरचना का सिद्धांत भी आता है, त्रिआयामी भी आ जाता है, ये सारे आप देख लीजिएगा, याद भी कर लीजिएगा। त्रिआयामी आए जब बुद्धि की संरचना का सिद्धांत आए या त्रियामी आ जाए तो ये किसका है? तो ये जेपी गिलफोर्ड का है, उन्नीस सौ सड़सठ, जो सोवियत संघ के से संबंधित है, तो उनका है ये जेपी गिलफोर्ड का कब सिद्धांत आया? तो उन्नीस सौ सड़सठ में, ये सोवियत संघ के हैं। अब हम बात कर लेते हैं अगला तरल बुद्धि और ठोस बुद्धि के बारे में, जिसका अन्य नाम आपका जीएफ जीसी का सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं। तो ये किसका है? तो ये कैटल तथा हार्न का नाम है। ये भी कभी-कभी प्रश्न दिया जाता है, कैटल और हार्न का सिद्धांत भी नाम दे दिया जाता है। वो तरल बुद्धि और तथा ठोस बुद्धि का सिद्धांत या जीएफ जीसी का सिद्धांत। अगला है त्रिस्तरीय सिद्धांत जो जैन बी केरोल का है। इसके बाद है बुद्धि बहुबुद्धि का सिद्धांत, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हमने पढ़ाया भी है। बहुबुद्धि का सिद्धांत क्या क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि CTET में देखा जाए तो बहुत बार इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, प्रत्येक साल एक प्रश्न निश्चित ही इसी से डाल दिया जाता है। तो बहुबुद्धि का जो सिद्धांत है ये हवार्ड गार्डनर का है। पहले इन्होंने जो सिद्धांत में बताए थे, उन्होंने पहले सात भागों में बांटा था, उसके बाद ये आठ भागों में और 2000 में टोटल नौ भागों में इन्होंने विभाजित करके ये बताया। जब पढ़ाएंगे तो ये भी इस आपको बता देंगे कब कब उन्होंने ये चीज संशोधित करके किया है।
अगला है दस नंबर पे पदानुक्रमित या क्रमिक महत्व का सिद्धांत, जो है आपका फिलिप वर्नन और बर्ट का। इसके बाद है त्रितंत्रीय या त्रिस्तरीय या त्रिचापीय सिद्धांत, जो है आपका स्टर्नबर्ग स्टर्नबर्ग का उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ पचासी में ये सिद्धांत उन्होंने दिया था। अब देखिए यहां पे आपको दिक्कत क्या होगा याद करने में, को आपको तो तीन याद हो जाएगा, ये देखिएगा तीन तो आपको हमने याद करा दिया था, एक खंड आपका अल्फ्रेड बीने का हो गया, दो खंड और त्रिखंड हो गया स्पीयरमैन का। बाकी सब कैसे याद करेंगे ये भी इंपॉर्टेंट है। बहुत सा हम चाहें तो आपको स्टोरी वाइज याद करा दें, लेकिन हम चाहेंगे कि थोड़ा सा आप याद करें। देखिए ये जो है बहुबुद्धि सिद्धांत है, ये हावर्ड गार्डनर का, इससे संबंधित हमेशा प्रश्न पूछा जाता है, ये भी आपको याद हो जाना चाहिए। हावर्ड गार्डनर यानी बहुबुद्धि का सिद्धांत। गिलफोर्ड, गिलफोर्ड से भी बहुत बार प्रश्न पूछा गया है और बहुत इंपॉर्टेंट है, जब इसको पढ़ाएंगे तो सारा चीज स्पष्ट हो जाएगा। ये को त्रिआयामी या त्रिविमीय या बुद्धि का संरचना का सिद्धांत जो है ये जेपी गिलफोर्ड का है, ठीक है। अब बच गए आपका बहुकारक, बहुकारक आपका थर्नडाइक है, किसका? एडवर्ड ली थर्नडाइक। बहुकारक या परमाणुवादी या बालू का सिद्धांत जो है वो किसका है? एडवर्ड ली थर्नडाइक। लेकिन अब जो बच जाता है आपका समूह कारकीय सिद्धांत, और इसके बाद त्रिस्तरीय सिद्धांत, इसके बाद है त्रितंत्रीय सिद्धांत। और ये देखिए गिलफोर्ड भी याद रखिएगा त्रिआयामी है, त्रिआयामी, गिलफोर्ड का त्रिआयामी, ये आगे चल के आपको निश्चित ही याद हो जाएगा। त्रिविमा जब हम आपको स्ट्रक्चर बना के आपको बताएंगे तो ये याद हो जाएगा, ये गिलफोर्ड का है। अब यहाँ पे त्रिस्तरीय यहां भी लिखा गया, त्रिस्तरीय यहां पे लिखा गया। बहुत कम बुक में आपको त्रिस्तरीय मिलेगा, नहीं तो त्रिचापीय आपको एनसीईआरटी बुक में मिल जाएगा, त्रितंत्रीय अन्य बुक में मिल जाएगा, स्टर्नबर्ग से संबंधित है। इससे संबंधित भी एक दो प्रश्न आए हैं CTET में, एक दो प्रश्न आए हैं, तो इसे भी समझना जरूरी है। अंदर से भी आया है कि व्यवहारिक बुद्धि मतलब इनका है एक ही दो तीन नाम है, उसी में व्यवहारिक बुद्धि भी वो नाम बताया गया है। आपका घटकीय बुद्धि है, व्यवहारिक बुद्धि है, अनुभवजन्य बुद्धि है, तीन तीन स्तर होते हैं इनके, इसीलिए त्रिस्तरीय इसका नाम दिया गया है। यही दिया गया था कि स्टर्नबर्ग त्रि स्टर्नबर्ग का त्रिस्तरीय, त्रिचापीय भी नहीं दिया था, त्रितंत्रीय भी नहीं दिया था। स्टर्नबर्ग का आपका त्रिस्तरीय जो बुद्धि है उसमें से कौन सा जो ऑप्शन है, चार ऑप्शन दिए गए थे उसमें से कौन सा है उससे संबंधित, तो उसमें व्यवहारिक बुद्धि दे दिए गए। तो ये आपको जानना पड़ेगा व्यवहारिक बुद्धि इनसे संबंधित है या नहीं है, इसका दूसरा नाम क्या है व्यवहारिक बुद्धि वाले का, तो ये चीज आपको समझना पड़ेगा, तो इसको भी हम आपको बताएंगे। फिलहाल याद कर लीजिए त्रितंत्रीय, त्रिस्तरीय या त्रिचापीय। स्तरीय में इन्हीं का जैन जॉन बी, जॉन होगा ये, जॉन बी केरोल का याद रखिए त्रिस्तरीय इनका है John B Carroll. John B Carroll किसका है? त्रिस्तरीय आपका सिद्धांत है। और त्रितंत्रीय त्रिचापीय सिद्धांत किसका है? स्टर्नबर्ग का सिद्धांत है। किसका है? स्टर्नबर्ग का सिद्धांत है। पदानुक्रमित, पदानुक्रमित या क्रमिक, देखिए इनका जब भी क्रमिक वगैरह आएगा ना, आधा क क्रमित, तो ये आपका ऊपर में र है, इसमें भी र है, तो फिलिप वर्णन और बट का है। आधा क्र नीचे में है, इधर देख लीजिए वर्णन और बट है, इसमें ज्यादा कुछ याद नहीं करना है। यहाँ पे क्रमित देख लिया और यहाँ पे वर्णन और बट देख लिया, ऊपर में र है तो इनसे संबंधित है। त्रिस्तरीय आपको याद हो गया, जॉन बी कोरल है। बहुबुद्धि सिद्धांत हावर्ड गार्डनर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद हो गया। अब आ गए कैटल तथा हार्म पे, ये कैसे याद करेंगे? ये देखिए तरल बुद्धि है और ये ठोस बुद्धि है, तरल बुद्धि है और ये ठोस बुद्धि है। तो इसमें देखेंगे को यहाँ पे देखिए सौ इधर है, को य र ल व तलाबे समुधन से आता है ना, को यहाँ पे देखिए यहाँ पे ल है, यहाँ पे देखिए ह है और यहाँ पे देखिए स है ठोस, और यहाँ पे य र ल व तलाबे समुधन से, इसी से संबंधित ये तरल बुद्धि और ठोस बुद्धि है। थोड़ा सा आप कोई भी ट्रिक अपना के इसे याद कर लेते हैं, कर सकते हैं। तरल बुद्धि ठोस बुद्धि किससे संबंधित है? जीएफ या जीसी का नाम है, ये कैटल तथा हन से संबंधित है। त्रिआयामी त्रिविमीय, तीन बीमा वाला जब आएगा स्ट्रक्चर जब हम आपको बना के दिखाएंगे तो वो आपका जेफी गिलफोर्ड से संबंधित होगा। इसमें बहुत सारे कारक है, जैसे देखा जाएगा त्रिआयामी है, लेकिन आगे चल के पढ़िएगा इसमें दिखाया जाएगा कि बहुत सारे आपके कारक हैं और वो सारे कारक आपको 180 आपको लगभग आपको दिखाएंगे। सारे चीज हम आपको आपको स्पष्ट करेंगे। समूह कारकीय सिद्धांत आपका लुइस थर्स्टन जो अमेरिका के अमेरिका से संबंधित है, उनसे है आपका समूह कारकीय सिद्धांत। तो ये जरूर एक बार याद कर लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए और सारा याद कर लीजिएगा। आप अपने अनुसार जो भी ट्रिक लगाना चाहें उस ट्रिक के द्वारा ये सारा याद कर लीजिए। इसके साथ ही एक प्रश्न आपसे जरूर हम करना चाहेंगे कि ये जो आपका बहुबुद्धि सिद्धांत है हावर्ड गार्डनर का, इसके बारे में हम पूरा आपको पढ़ाएं, यानी ये टोटल तो हम पढ़ाएंगे, लेकिन बहुबुद्धि का जो सिद्धांत है ये हमने पहले से भी पढ़ा रखा है। तो कहिएगा कि नेक्स्ट वीडियो में इसको भी इंक्लूड करेंगे और टोटल बुद्धि मापन तक, बुद्धि लब्धि, बुद्धि मापन में जो आता है वो सारा चीज हम कोशिश करेंगे नेक्स्ट वीडियो में क्लोज कर देने का। और भी कोई प्रश्न है जो चीजें इसमें समझ में नहीं आया हो वो भी हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और एक प्रश्न आपसे हम करेंगे कि आपसे एक प्रश्न हम रखेंगे कि जो त्रिखंड का जो सिद्धांत है वो किसके द्वारा दिया गया है, वो सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है, ये कमेंट सेक्शन में जल्दी बताइए, फिर से रिवाइंड करके देखने की जरूरत नहीं पड़े। त्रिखंड का सिद्धांत किसने दिया है। और एक और प्रश्न, जो त्रिचापीय जो सिद्धांत है वो किसका है, ये एनसीईआरटी बुक का शब्द इस्तेमाल हमने किया है। ये किसका सिद्धांत है ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तो आज इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताइएगा और जो भी CTET या अदर स्टेट की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के बीच जरूर शेयर कीजिएगा। Okay, thanks for watching this video. फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।